Q1. Visualize 3.765 on the number line using successive magnification. Okay, तो हमें इसको magnify करते जाना है, हाँ, deep and deep and deeper again and again. तो 3.765 को हम अगर थोड़ा सा देखें, तो ये 3 और 4 नंबर के बीच में होता है. तो we notice that number 3.7 lies between 3 and 4, सबसे पहला step हमें ये notice करना होगा, कि किन whole numbers के बीच में ये आता है, किन natural numbers के. First we locate number 3 and 4 on the number line and divide the portion into 10 equal parts. Okay, सबसे पहले हम 3 और 4 को locate करेंगे और 3 और 4 के बीच में हम इनको 10 equal parts में divide करेंगे, like this. Okay, the further 3.76 lies between 3.7 and 3.8. अब हम 7, first digit हम देख चुके, अब हम देखेंगे 2 digits को. तो 2 digits, यानि कि 7, 6 किन दो numbers के बीच में लाई करेगा? 3.7 and 3.8 के बीच में. So, we magnify 3.7 and 3.8 and divide the portion into 10 equal parts. तो 3.7 and 3.8 को भी हम कितने parts में divide करेंगे? 10 parts में. Okay, next, हमारा number है 3.765. अब 3.765 की बात करें, तो ये बीच में होगा 3.76 and 3.77 के. So, we magnify 3.76 and 3.772. And divide the portion into 10 equal parts. तो सबसे पहले हम लिखेंगे हमारा question और हमारा question है 3.765. Okay, our question is 3.765. इसको हमें magnify करना है. तो 3.3 point something means 3 और 4 के भीच में. हमने एक number line draw करी 3, 4 और 3 और 4 को हमने magnify करा. 3 is there and 4 is there. तो मैंने बोला था 3 और 4 को 10 equal parts में divide करेंगे. 3.1, 3.2, 3.3, 3.4, 3.5, 3.6, 3.7, 3.8, 3.9 and then 4. तो होगे 10 equal parts में divide. अब हमें पता है कि 3.765. तो 3.7 तो 3 और 4 के भीच में था. अब हम 76 की बात करेंगे. यानि कि 3.7 और 3.8 के कही न कहीं बीच में 76 होगा. तो हम 3.7 और 3.8 को एक नमबर लाइन पे लिखेंगे. और फिर इनके बीच में भी हम 10 equal parts करेंगे. क्योंकि 3.7 के बाद होगा 3.71, 3.72, 3.73, 3.74, 3.75, 3.76, 3.77. ओके अब हमें पता है 3.76. कहा होगा 3.5. अब हम 3 डिजर्स ले रहे हैं. तो 3.76 और 3.77 के कहीं न कहीं बीच में होगा. ओके अब हम इसको और magnify करें. 3.76 और 3.77 को हम फिर से एक नमबर लाइन पे ड्रॉग करेंगे. और 3.76 और 3.77 के parts को 10 equal parts में divide करेंगे. तो 3.761, 3.762, 3.763, 3.764, 3.76, 5. फाइनली हमें वो नमबर मिल गया जिसकी हमें दलाश थी. Okay, तो point O in step 4 represent the number 3.765 on the number line. पर बमाईनली हमें वो जुआ करेंगे. कर दो दो तो झाल